प्रवेश जैन रोजाना की भाती दुकान बंद कर घर पहुंचे रात दस बचे उन्हें सूचना मिली कि उनकी दुकान से धुआ नुकल रहा है जनकारी मिलते ही वे लोग दुकान पर पहुंचे दुकान का शटर खोला तो दुकान से आग की लपटे बाहर निकली लोगों ने पानी की दौरा आग भुजाने का काफी प्रयास किया लेकिन उन्हें सफलता नहीं मिली बाद में दंकल कर्मियों ने मौके पर पहुंच कर आग पर काबू पाया गौरतलब है कि दुकान में साड़ी और रेडिमेट कपणों का काम था तियोहार का स्टॉक भी जल कर खाक हो गया सिर्सागंज चेयर्मेंट सोनी शिवहरी ने बताया रात के समय शौर्ट सर्किट हो जाने से दुकान में आग लग गई जिससे सारा माल जल कर खाक हो गया सूर्य प्रताप सिंग फ्रोजाबाद समाचार 24 इस सोट सर्किट की वजय से भैंक पर आग इंको शूरूम में लगी जिससे बहुत नुक्षान होने की इंवीद है प्रंट सुचना मिलने पर दा फाइर स्टेशन सी एपो सापको और इंचार सापको यहां मैंने अभगत कराया यहां पर प्रंती ही दमकल आने पर आग पर काभी पालिया गया है लेकिन जिस स्थिती को देखते हुए ऐसा लग रहा है कि मेरे ख्याल से करीब करोलों की सम्चिंग था उनका जो माल था है तो कर भी चोहार है और चोहार को देखते हुए तो उनका कपड़े का सोरूम है तो उसको देखते हुए उन्होंने बहुत अच्छा स्टॉक इसमें रखना था इस्थिती यह है कि वो पूरा स्टॉक करीब करीब पूरा खतम हो चुका है हमारे व्यापारी भाई का बहुत नुक्सान हुआ है कल सोबह इसको हम SDM साब और DM साब के सन्यान में डालके जो भी मदद होगी वो कराने का कारिका है